ग्यान दे ट्रेजर में आपका स्वागत है आप हमारा चैनल अनपुर्णाफूट्स और दिवाइन मंत्रा जरूर देखें आपको अच्छा लगेगा और हम आपको बताने वाले हैं बॉइफ्रेंड से कुछ ऐसी बाते होती हैं जो लड़कियों को नहीं कहने चीए या फिर बॉइफ्रेंड सुनना नहीं चाहता है उस अपार देखें कौन सी बाते हैं मैं आपको बताने वाला हूँ अगर आप प्यार में हैं तो आपके लिए जरूरी है कि आप रिष्टे की इज़त करें अपने पार्टनर या बॉइफ्रेंड को उसकी कमिया गिनाने की बज़ाय उसे वैसा ही एक्सेप्ट कर ले जैसा हूँ है आपका रिष्टा जैसा भी चल रहा है उसे वैसा ही चल ले दे कुछ चीजों को भूल जाएं और कुछ चीजों को अनसूना कर दे लड़कों को ऐसी लड़कियां पसंद नहीं आती है जो उनकी निजित जिन्दगी में दखल देती है और ने बदलने की कोशिश करती है लड़कियों को भी ध्यान देना चीए कि वह कुछ ऐसा ना बोल दे जिससे उनके रिष्टे में दरार पैदा हो जाए तो चलिए हम उसी चीज़ पे आता है लड़कों को कभी मत कहो आप कि मेरे एक्स ने भी ऐसा ही किया था कभी भी अपने एक्स और अपने वॉइफिंड की तुन्ना न करें इससे आपके वॉइफिंड को लगे है कि आप भी अपने एक्स के बारे में सूचती है अब भी और से पसंद करती है और हमने पसंद यही सूचे करती है फिर तुम मुझे क्यों प्यार करते हो, कभी ये सवाल मत कीजिए, अपने प्यार के पंचनावा मुफी में एक डायलग दरू सुनाऊगा, प्यार एक अहसास है, इस बात को थोड़ा गंबीरता से लें क्योंकि आपका अवोईफरेंट आपको प्यार जरूर करता है, मगर लगता है कि आपको बॉइफरेंट अपनी मा के करीब है, तो उसे ये कहना बंद करने कि आपको पसंद नहीं है, आप ये बात किसी और तरीके से भी गोल सकती है, फिर एकसर आती है बाते कि तुम्हें नहीं लगता है क्यों लड़की प्यारी है, ये सवाल सुनने में ठीक वैसे ही लगता है, मानो जैसे आप पूछ रही है कि क्या मैं मोटी दिखती हूँ, ऐसे सवाल मत कुछ ही है कि बाद में आपका बॉइफरेंट किसी दुगदा वे पढ़ गया है, फिर एक बड़ा इपर्वानेंट लाइन होता है कि मुझे कुछ नहीं हुआ, आप पूब बॉइफरेंट को पता है कि आप किसी बात से अफसेट हैं, लेकर उसके बार वार पूछे जाने पर भी आप यह कहती है कि मुझे कुछ नहीं हुआ है, तो आपको यह बात बिल्कुल भी नहीं आती है क्योंकि वह आपके क्या करता है, तो उस चीज को समझी कि वह बार वार से हर्ट है, फिर माफी मांगना या ना मानना यह उस पर डिपेंड करता है, तो धिन्यवाद, एक दोर आप कभी ध्यान रखिएगा, कभी मत कहिएगा कि तुम्हारा भाई, दोस्त, कजन कितना होट लगता है, इन शब्दों को कभी भूल कर भी मत कहिएगा, इससे जबरद हर्ट होता है लड़कों को, तो धिन्यवाद आप हमारे चैनल पे सब्स्ट्राइब करें और अपने कमेंड दीचिए, धिन्यवाद,